हेलो गाइस, ये वीडियो हमारी 11th क्लास Plant kingdom की है। इसमें हम लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का plant life cycle and alternation of generation के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो देखते हैं क्या है। In plant both haploid and diploid cells can divide by mitosis. देखिए प्लांट चाहे हैप्लॉइड हो चाहे डिप्लॉइड हो, हैप्लॉइड का मतलब है सिंगल क्रोमोसोम और डिप्लॉइड का है सेट ऑफ क्रोमोसोम जो प्रेजेंट होते हैं। मतलब हैप्लॉइड को हम एन से और डिप्लॉइड को हम टू एन से डिनोट करते हैं। तो हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल्स सभी जो है माइटोसिस की हेल्प से डिवाइड होते हैं। कंप्लीट सेल साइकिल आपका चैप्टर है, उसमें आप माइटोसिस और मियोसिस डिटेल में करेंगे। तो माइटोसिस में क्या होता है थोड़ा सा समझ लेते हैं। इक्वेशनल डिवीजन होती है। मान लो एक सेल में अगर ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम है तो जब वो दो में डिवाइड होंगे तो दोनों सेल में ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री होंगे, ठीक है, उसे हम बोलते हैं माइटोसिस। अगर एक सेल में 46 क्रोमोसोम है तो जब वो एक सेल दो में डिवाइड होगा तो दोनों सेल में 46 46 क्रोमोसोम नंबर होंगे। तो ये क्या है, माइटोसिस है। अगर एक सेल में 46 क्रोमोसोम है और वो जब दो में डिवाइड हो रहा है और क्रोमोसोम नंबर रिड्यूस हो रहे हैं, मतलब 23 23 हो रहे हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, मियोसिस। मतलब माइटोसिस क्या है, इक्वेशनल डिवीज़न, और मियोसिस क्या है, रिडक्शन डिवीज़न। ठीक है, फर्स्ट लाइन आई होप आप समझ गए होंगे। अब आगे देखते हैं। This ability lead to the formation of different plant body, haploid and diploid. अब हैप्लॉइड प्लांट सेल और डिप्लॉइड सेल्स आगे डिवाइड होके जो है वो कंप्लीट एक, जब डिवाइड होते हैं तो एक फुली ऑर्गेनिज्म, मतलब वो डिवाइड होके, मतलब एक सेल, दो सेल, फिर चार, फिर फोर, एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन, तो ऐसे क्या है ये डिवाइड होते जाते हैं और फिर उसके बाद ये कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बना देते हैं। तो मीन्स हैप्लॉइड सेल डिवाइड होके जो बना रहा है haploid plant bodies, diploid cells divide होके डिप्लॉइड प्लांट बॉडीज़ जो बना रहे हैं, मतलब उन्होंने यही कहा है कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल्स के अंदर इतनी एबिलिटी होती है कि वो डिफरेंट प्लांट बॉडीज़ बना सके। The haploid plant body produce gamete by mitosis. अगर प्लांट बॉडी हैप्लॉइड है, मीन्स एन है, तब जब वो गैमेट्स को प्रोड्यूस करेंगे तो उसमें जो डिवीज़न होगी वो होगी माइटोसिस। ठीक है, और जो अगर बॉडी डिप्लॉइड है तब जब वो गैमेट्स प्रोड्यूस करेंगे तब उनके अंदर जो डिवीज़न होगी वो होगी मियोसिस। क्यों होगी मियोसिस? क्योंकि डिप्लॉइड बॉडी जब गैमेट्स हैप्लॉइड गैमेट्स को प्रोड्यूस करेंगे तब जब उनका फ्यूज़न होगा वो वापस से डिप्लॉइड बन जाएँगे। इस वजह से क्या है, गैमेट फॉर्मेशन के दौरान डिप्लॉइड में मियोसिस प्रोसेस होती है। और इसमें क्या होता है, जब हैप्लॉइड अगर प्लांट बॉडी होती है तो गैमेट फॉर्मेशन के दौरान क्या होती है, माइटोसिस होएगी। ठीक है, और फिर जब फ्यूज़न होता है वो टू एन हो गए तो आफ्टर फ्यूज़न क्या है वो एन में कन्वर्ट होते हैं। ठीक है, तब वो उसमें क्या होएगी, मियोसिस होगी।
तो इसलिए यहाँ पे लिखा है the haploid plant body produce gametes by mitosis. This plant body represent a gametophytes. देखिए गैमेट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसलिए हमने प्लांट बॉडी को क्या बोला है, gametophytes. Following fertilization, the zygote also divide by mitosis to produce a diploid sporophytic plant bodies. अब इन्होंने कहा है कि जैसे ही फ्यूजन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो बनता है वो क्या होता है, जाइगोट। और उन्होंने यही कहा है कि आगे जाइगोट जो है वो भी माइटोसिस के थ्रू डिवाइड होगा और फिर आगे जाके वो क्या बनाएँगे, डिप्लॉयड स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी। अब आगे देखिए, अब स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडीज बन रहे हैं, स्पोरोफिटिक बोला है तो मीन्स आगे वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, स्पोर्स। तो अब स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडीज जो है वो स्पोर्स जो प्रोड्यूस करेंगे तो वो मियोसिस के थ्रू करेंगे। तो इसका मतलब क्या है, जब मियोसिस के थ्रू स्पोर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो स्पोर्स कैसे होंगे, एन होंगे, क्योंकि स्पोरोफिटिक क्या है, टू एन, टू एन में मियोसिस होगी तो हाफ हो गया, रिडक्शन हो गया, तो मीन्स एन, ठीक है। This in turn divide by mitosis to form a haploid plant body once again. और फिर क्या ये स्पोर्स अगेन माइटोसिस के थ्रू डिवाइड होंगे और फिर कंप्लीट प्लांट बॉडी को प्रोड्यूस कर देंगे। Thus during the life cycle of any sexually producing plant there is an alternation of generation between gamete producing haploid gametophyte and spore producing diploid sporophytes. मतलब ये जो एक बार ये गैमेटोफिटिक प्लांट है फिर वो कन्वर्ट हो जाते हैं स्पोरोफिटिक प्लांट में, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, alternation of generation. तो प्लांट जो ग्रुप जो है उसको हमने तीन में डिवाइड किया है, ठीक है। तो वो जो पैटर्न जो है वो क्या है, हैप्लोन्टिक, डिप्लोन्टिक और हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल। तो सबसे पहले हम हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल करेंगे। तो देखिए, sporophytic generation is represented only by the one cell zygote, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जाइगोट से क्या है, आगे स्पोर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो डिप्लो जो स्पोरोफिटिक जो जनरेशन है वो कैसी बताई है उन्होंने, रिप्रेजेंट वन सेल जाइगोट से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और फिर आ, मतलब वो आ, जो स्पोरोफिटिक जनरेशन है वो डिप्लॉयड है, तभी उसके अंदर क्या हो रही है, मियोसिस हो रही है, ठीक है, जाइगोट में। <clears throat> तो मियोसिस होगी तो फिर वो आगे जाके क्या करेंगे, जो स्पोर्स प्रोड्यूस करेंगे वो कैसे होंगे, हैप्लॉयड होंगे। तो देखिए यहाँ पे जाइगोट से स्टार्ट, जाइगोट, जाइगोट के अंदर मियोसिस हुई तो उन्होंने क्या बनाए, स्पोर्स बनाए। अब स्पोर्स जो है वो गैमेटोफाइट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, मीन्स एन ठीक है, गैमेटोफाइट्स में क्या होगा, फिर गैमेट्स प्रोड्यूस होंगे, तो गैमेट्स प्रोडक्शन को, प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, गैमेटोजेनेसिस। और फिर उसके बाद वही फिर फ्यूज़न होगा, फिर वही जाइगोट बनेगा, फिर वही यही प्रोसेस क्या है, ऐसे ही रिपीट होती जाएँगी। ठीक है, तो ऐसी साइकिल ये कंप्लीट चलती रहती है। तो ये है हैप्लोन्टिक। तो मीन्स यहाँ पे इसको हैप्लोन्टिक क्यों बोला है ज़्यादा हमने, क्योंकि जो हैप्लोन्टिक का जो डेवलपमेंट का जो टाइम होता है, लाइफ जो स्पैन जो है वो ज़्यादा होता है, इसलिए हमने इसको हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल कहा है। ठीक है, <coughs> सॉरी, अब आगे देखिए इसमें पढ़ते हैं हम, there are no free living sporophytes. अब इन्होंने कहा है कि स्पोरोफाइट्स जो है वो फ्री लिविंग नहीं है, मीन्स वो गैमेटोफाइट्स पे डिपेंड है। तो meiosis in the zygote result in the formation of haploid spores. अब जाइगोट के अंदर मियोसिस हो रही है, फिर वो स्पोर्स प्रोड्यूस करेंगे हैप्लॉइड, the haploid spores ये दोबारा से डिवाइड होंगे और mitotically and form the gametophytes, और फिर वो क्या है, गैमेटोफाइट्स बनाएँगे। ठीक है, मतलब गैमेट्स में कन्वर्ट, गैमेट फॉर्मेशन में हेल्प करेंगे। The dominant photosynthetic phase in which plant is the free living gametophyte. जो गैमेटोफाइट्स है वो डोमिनेंट और फोटोसिंथेटिक है, मीन्स अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर रहे हैं। ठीक है, तो गैमेटोफाइट्स क्या है, फ्री लिविंग है। तो इस टाइप की लाइफ साइकिल को हम हैप्लॉइड बोलते हैं। ये कहाँ देखने को मिलती है, एल्गी के अंदर, वोल्वॉक्स, स्पाइरोगैरा, कुछ स्पीसीज है क्लैमाइडोमोनास की। ठीक है, अब सेकंड है diplontic life cycle. On the other extreme is the type where in the diploid sporophytes is dominant. देखो अब यहाँ पे उसमें क्या था, गैमेटोफाइट डोमिनेंट था, अब यहाँ पे क्या है, स्पोरोफाइट्स डोमिनेंट है। ठीक है, तो photosynthetic independent phase of the plant. तो इन्होंने कहा है कि जो स्पोरोफाइट्स है जो डोमिनेंट मतलब हमें ज़्यादा दिखाई दे रहा है, तो वो फोटोसिंथेटिक है, मतलब खुद फूड सिंथेसाइज कर रहा है। फूड सिंथेसाइज कर रहा है तो उसे आ, किसी और की ज़रूरत है नहीं, वो किसी और पे डिपेंड नहीं होगा, इसलिए इंडिपेंडेंट दिखा है। The gametophytic phase is represented by the single to few celled haploid gametophyte. अब इन्होंने कहा है कि गैमेटोफिटिक फेज कब दिखाई, क्या जो एक सिंगल सेल जो है हैप्लॉइड गैमेटोफाइट्स वहाँ से वो उसे रिप्रेजेंट करेगा। इस लाइफ साइकिल को डिप्लॉन्टिक बोलते हैं। और ऐसी लाइफ साइकिल दिखाई देती है सीड बेयरिंग प्लांट, मतलब जो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं। आपने algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm ये किया है। इनमें से जो सीड बियर जो करते हैं वो कौन से हैं, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। तो इन इस साइ इन इस क्लास में जितने भी प्लांट्स आते हैं तो वो सभी क्या है, डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दिखा रखा है ये स्पोरोफिटिक टू एन, उसके अंदर मियोसिस हुई, उन्होंने स्पोर्स जो मियोसिस होने के बाद स्पोर्स हैप्लॉइड स्पोर्स प्रोड्यूस किए, फिर वो गैमेटोफाइट्स में कन्वर्ट हो गए, फिर गैमेटोफाइट्स के अंदर गैमेटोजेनेसिस गैमेट्स बने, फिर वही जाइगोट बनेगा, फ्यूजन के बाद सिनगैमी होता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, मेल और फीमेल गैमेट का मिलना। तो ये जाइगोट आगे जाके फिर दोबारा से स्पोरोफाइट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। जो डोमिनेंट फेज है इसमें क्या है, डिप्लॉयड, तो डिप्लॉ इसलिए इसको क्या बोला है, स्पोरोफिटिक डिप्लॉयड डोमिनेंट फेज है, इसलिए हमने इसको डिप्लॉन्टिंग लाइफ साइकिल कहा है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट है हैप्लो डिप्लॉन्टिंग। देखिए ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स, देखो algae, bryophyte, pteridophyte, angiosperm, gymnosperm, ठीक है। सॉरी, पहले जिम्नोस्पर्म बोल सकते हो फिर एंजियोस्पर्म। तो इन पाँच में जो ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट जो है उनके अंदर हैप्लोडिप्लोंटिंग लाइफ साइकिल देखने को मिलेगी। मतलब जो कंट्रीब्यूशन होता है हैप्लॉइड का और डिप्लॉइड का, स्पोरोफिट्स और गैमेटोफाइट का, वो इक्वली मतलब उतना ही होता है दोनों का। मतलब वो कभी भाई गैमेटोफाइट्स डोमिनेंट हो मिलेगा जो लाइफ साइकिल होएगी उसमें, कभी स्पोरोफिटिक डोमिनेंट फेस में मिलेगा, इसलिए इस, इसको हैप्लोडिप्लोंटिंग बोल रहा है, ठीक है। तो बोथ फेसेस are multi cellular, ये जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं दोनों फेसेस क्या है, मल्टी सेलुलर होगा, मतलब इक्वल इक्वल टाइम जो होगा डिस्ट्रीब्यूशन होगा इनमें। अब आगे देखिए, तो ये डोमिनेंट इंडिपेंडेंट फोटोसिंथेटिक थैलॉइड और erect phase is represent by haploid gametophytes and it alternate with the short lived multicellular sporophytic totally और partially dependent on the gametophytes for its anchorage and nutrition. देखिए क्या बोला है आपने, ब्रायोफाइट्स किया था, ब्रायोफाइ ब्रायोफाइट्स के अंदर जो मेन प्लांट बॉडी थी वो कैसे थी, गैमेटोफाइट, ठीक है, गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी थी। तो उन्होंने यही कहा है कि इसके अंदर जो है गैमेटोफिटिक जो प्लांट बॉडी है वो हैप्लॉइड नेचर की है, ठीक है, डोमिनेंट है, इंडिपेंडेंट है, फोटोसिंथेटिक है, मतलब खुद फूड बना सकती है। फिर वो अल्टरनेट हो जाती है शॉर्ट लीव, मतलब ज़्यादा समय तक नहीं, स्पोरोफाइट्स में कन्वर्ट हो जाती है। और ये टोटली भी डिपेंड हो सकता है गैमेटोफाइट्स पे और पार्शली भी हो सकता है, ठीक है, क्यों, फूड के लिए, न्यूट्रिशन के लिए। तो ऐसी लाइफ साइकिल देखो हैप्लो भी दिखाई दी और डिप्लो भी दिखाई दी, तो ये क्या है, ब्रायोफाइट्स के अंदर। अब फिर जब आ, हमने टेरिडोफाइट्स किया, उसके अंदर जो मेन प्लांट बॉडी थी वो थी स्पोरोफिटिक, तो इसके अंदर डोमिनेंट फेज क्या होगा, स्पोरोफिटिक होगा। अब मेन प्लांट बॉडी है मीन्स वो फूड खुद सिंथेसाइज कर सकती है, फोटोसिंथेटिक नेचर की होगी तो वो इंडिपेंडेंट होगी, ठीक है। तो ये वस्कुलर प्लांट बॉडी है, देखो यहाँ पे वस्कुलर प्लांट बॉडी बोला है और ब्रायोफाइट्स को नहीं बोला है, मतलब यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम डेवलप हो रहे हैं, उसके अंदर जाइलम और फ्लोएम डेवलप नहीं हुए थे, किसमें, ब्रायोफाइट्स में।
ठीक है। It alternate with multicellular sporophytic autotrophic independent but short lived haploid gametophyte. फिर ये अल्टरनेट किसमें हो जाता है, हैप्लॉइड गैमेटोफाइट्स में। तो such pattern is known as haplodiplontic life cycle. ऐसे पैटर्न को हम क्या बोलते हैं, हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है। तो टेरिडोफाइट्स के अंदर ऐसे देखने को मिलता है और ब्रायोफाइट्स में भी। और कुछ एक्सेप्शनल भी है, जैसे हमने एल्गी में किया था कि हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होती है, पर कुछ एक्सेप्शनल है जिसके अंदर हैप्लोडिप्लोन्टिक दोनों चीज़ें देखने को मिलती है। तो वो क्या है, एक्टोकार्पस ब्राउन एल्गी का एग्जाम्पल है, पोलिसिफोनिया ये रेड एल्गी का एग्जाम्पल है, कैल्प ब्राउन एल्गी का एग्जाम्पल है, इसके अंदर हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल देखने को मिलती है। फ्यूकस जो है वो ब्राउन एल्गी का एग्जाम्पल है, इसके अंदर डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल देखने को मिलती है, ठीक है। I hope आप ये समझ चुके होंगे, ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है हमारा Plant kingdom. नेक्स्ट वीडियो में हम एनिमल किंगडम के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you.